आज हम बनाएंगे मसालेदार चिकन पिलाओ आज मैं आपसे शेयर करने वाली एकदम इजी रेसिपी और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है चिकन पिलाओ बनाने के लिए इंग्रिडेंस देख लेते हैं तीन चम्मच अद्रक लसुन का पेस्ट दो चम्मच हरादनिया पाउडर नमक स्वादनुसार तीन बड़े टमाट्टर रफली चॉप्ट लाल मिर्ची पाउडर एक चम्मच जीरा पाउडर आधा चम्मच हरी मिर्ची का पेस्ट एक चम्मच दो मिडियम आलू फल्दी पाउडर आधा चम्मच गरम मसला पाउडर एक चम्मच धै आधा चोटा बोल उदीन हरा धनिया तेन से चार तेस पत्ता पांच से चे हरी मिर्च रफली स्लाइस चार बड़े कांदे 500 ग्राम चिकन इसे मैंने अच्छे से क्लीन किया है चिकन को बाद में अच्छे से वाश किया है और जाली में दाला है ताकि उसका पूरा पानी निकल जाए यहां मैंने तीन क्लास चावल लिया है यह कोलम राइस है आप बास्मती राइस भी यूज़ कर सकते हो चलिए चिकन पिलाव बनाना स्टार्ट करते है यहां मैंने एक बड़ा टूप लिया है गैस मिडियम फ्लेम पे रखा है हमारा वेसल गरम होते ही इसमें हम 6-7 चमचा ओयल दालेंगे देखे हमारा ओयल गरम हो चुका है अभी इसमें हम बटाटा दालेंगे अभी हम बटाटे को फ्राइ करके लेंगे बटाटे को हमें जादा फ्राइ नहीं करना है बटाटे को हमें सिर्फ लाइट गोल्डन होने तक ही फ्राइ करना है आपको बीच बीच में चमचा चलाते रहना है ताकि हमारे बटाटे अच्छे से चारों तरफ से फ्राइ हो देखिए हमारे बटाटे फ्राइ हो चुके हैं अभी हम इसे निकालेंगे एक प्लेट में अभी हम इसमें प्यास दालेंगे इसे हम अच्छे से मिक्स करके लेंगे अभी हम इसमें नमक दालेंगे इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे नमक दालने से हमारे प्यास जल्दी फ्राइ हो जाएंगे हमें प्यास को गोल्डन होने तक ही फ्राइ करना है आपको बीच बीच में चमचा चलाते रहना है ताकि हमारे प्यास अच्छे से फ्राइ हो देखे यहां पर हमारे प्यास फ्राइ हो चुके हैं अभी हम इसमें टमाटर दालेंगे और हरी मिर्चे दालेंगे स्लिट करके अभी हम इसे अच्छे से सोटे करके लेंगे अभी हम इसमें मसाले दालेंगे गरा मसाला पाउडर, नमक स्वाद नूसार, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, जीरा पाउडर, हरी मिर्ची का पेस्ट आज मैंने गरा मसाले पाउडर दाली हूँ, आप इसमें अखे गरा मसाला भी दाल सकते हो अधरक लसुन का पेस्ट, मिर्ची और अधरक लसुन को आप फाइनली चॉप करके भी दाल सकते हो तेज पत्ता, हम पुरे मसाले को अच्छे से सोटे करके लेंगे अपडेट्स के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम आइडी मेरा स्क्रीन पे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है आप मैंने पांच ग्लास पानी बॉइल करने के लिए रखा है शाले की ग्यास का फ्लेम स्लो करेंगे इसमें हरा धनिया पुदीना चॉप करके दालेंगे अभी धई दालेंगे और इसी अच्छे से सोटे करके लेंगे पुलाओ में जब भी धई यूज करो तो ग्यास का फ्लेम स्लो करेंगे और फिर उसमें धई दालेंगे देखिए हमारा मसाला तयार है चिक्न पिलाओ का यहाँ मसाले में चिकन दालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे मिडियम फ्लेम पे ग्यास को रखेंगे और इसे अच्छे से भून के लेंगे मसाले में चिकन को ऐसे भूनने से चिकन में मसाला अच्छा पकड़ता है खाने में भी टेस्टी लगता है अब मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल बटन प्रेस करें जिससे आपको मेरे नियू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी अभी हम इसे ढख कर रख देंगे 5 मिनिट तक पकने अच मिनिट हो चुके हैं अभी हम इसमें आलू दालेंगे जो हमने फ्राइ करके रखेते और इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे लिए कि हमारे पूलाओ का मसाला रेडी है इसमें हम गरम पानी दालेंगे जो हमने बॉयल करके लिया है वो अभी हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे आप मेरी ये रेसिपी ज़रूर घर में बनाए आप और आपके घरवाले को ये रेसिपी ज़रूर अच्छी लगेगी अभी हम इसे ढख कर पकने के लिए रख देंगे या मैंने चावल को अच्छे से वाश करके लिया है चलिए देखते हमारा पानी पक चुका है हम इसमें वाश की ओवे राईज दा लेंगे गैस का फ्लेम स्लो करके मैंने चिकन पिलाओं में कोलम राइस यूज किया है आप बास्मती राइस भी यूज कर सकते हो अगर आप बास्मती राइस यूज करने वाले हो तो उसे आदा घंटा पहले या एक घंटा पहले उसे भीगने दे अभी हम इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे अभी हम इसे ढख कर 5 मिट तक पकाएंगे हाई फ्लेम पे 5 मिट हो चुका है इसे चेक करेंगे देखें हमारा पानी मोसली सुक चुका है अभी गैस को हम स्लो करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे एक टाइम चिकन पिलाव बनाना बहुत इजी है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है हम इसे दम पे रख देंगे आपके पस जो भी कॉटन का कपड़ा होगा वो ऐसे दाल देना इसके उपर हम ढखकन दालेंगे और इसको दम के लिए रख देंगे इसके उपर मैंने दम के लिए पुलाव रखी हूँ नीचे तवा है उसके उपर हमारा वेसल है अभी हम इसे 5 मिट तक मेडियम फ्लेम पे पकने देंगे 5 मिट हो चुका है अभी हम इसे चेक कर लेते है देखे हमारा राइस पक चुका है अभी हम इसे सर्फ करेंगे आप चिकन पिलाओ को सालेड के साथ या कोशिंबिर के साथ सर्फ कर सकते हो आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें कमेंट करके बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी अपने फ्रेंज और फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर करें फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ थैंक यू फॉर वाचिंग